हेलो बच्चों, बहुत बहुत नमस्कार, स्वागत है आपका IONIC EQUILIBRIUM के लास्ट लेक्चर में। इस लेक्चर में हम कवर करेंगे इंडिकेटर और पीएच कर्व। बहुत बड़ा टॉपिक नहीं है, छोटा सा ही टॉपिक है, दो टॉपिक कवर करेंगे, इंडिकेटर्स और पीएच कर्व। तो हमारा थ्योरी लेक्चर खत्म हो जाएगा, फिर इसके बाद आयनिक का एक प्रैक्टिस लेक्चर और आएगा आपका, तो आयनिक अपना कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, तो ध्यान से समझना जरा इंडिकेटर्स क्या होते हैं। ठीक है, तो हेडिंग डालनी है आपको इंडिकेटर्स। ओके, तो इंडिकेटर्स क्या है, डेफिनेशन लिख रहा हूं मैं। Indicators, indicators are the substances, indicators are the substances which are used to determine, which are used to determine end point in acid base titration. कई लोग एंड पॉइंट को इक्विवेलेंस पॉइंट भी बोल देते हैं। In acid base titration, acid base titration का मतलब क्या है बेटा? जैसे मान लो मेरे पास एसिड है, ठीक है, मैं एसिड में बेस मिलाऊँगा तो क्या होगा भाई, न्यूट्रलाइजेशन ही होगा ना। तो आपका न्यूट्रलाइजेशन कब होगा, मतलब अब आपको कहाँ पर रोकना है टाइट्रेशन, उसके बारे में हमें इंडिकेटर बताता है, और इंडिकेटर का स्पेसिफिक कलर होता है। एक्चुअल में इंडिकेटर के दो टाइप होते हैं, एक अनआयोनाइज्ड फॉर्म और एक आयोनाइज्ड फॉर्म। अनआयोनाइज्ड फॉर्म और आयोनाइज्ड फॉर्म में डिफरेंट कलर होता है, और जब कलर चेंज हो जाता है तो हमें पता चल जाता है कि हमें टाइट्रेशन को यहां पर रोकना है और बाकी कैलकुलेशंस करनी है। भाई हमें क्या पता, हमारे पास मान लो एक सपोज वीक एसिड है, वीक एसिड में तुमने स्ट्रॉन्ग बेस मिलाया, तो weak acid suppose acetic acid है और स्ट्रॉन्ग बेस NaOH मिलाया, तो जब तुमने वीक एसिड में NaOH को मिलाया तो कब आपको रोकना है कैसे पता चलेगा, हम साथ में इंडिकेटर डाल देते हैं। तो जैसे ही इंडिकेटर का कलर चेंज होता है तो हम वहां पर टाइट्रेशन को रोककर बाकी सारी कैलकुलेशन कर लेते हैं, है ना। तो इंडिकेटर्स क्या हैं, are the substances which are used to determine the end point या equivalence point in acid base titration. ठीक है, एसिड बेस टाइट्रेशन अलग-अलग टाइप के हो सकते हैं। वीक एसिड में स्ट्रॉन्ग बेस मिला रहे हो आप, स्ट्रॉन्ग एसिड में वीक बेस मिला रहे हो, या वीक बेस में स्ट्रॉन्ग एसिड मिला रहे हो, या स्ट्रॉन्ग बेस में स्ट्रॉन्ग एसिड मिला रहे हो। तो अलग-अलग टाइप के टाइट्रेशन हो सकते हैं, जो कि हम आगे देखेंगे अभी, है ना। अभी इंडिकेटर के बारे में मैं बता रहा हूं। तो इंडिकेटर एक्चुअल में आप डिफाइन कर सकते हो दो टाइप के। इंडिकेटर आप डिफाइन कर सकते हो दो टाइप के इंडिकेटर आप बोल सकते हो, ध्यान से देखना जरा, है ना। एक मैं बोल रहा हूं एसिडिक इंडिकेटर, ध्यान से सुनना, एक मैं बोल रहा हूं एसिडिक इंडिकेटर और एक बोल रहा हूं मैं बेसिक इंडिकेटर।
एसिडिक और बेसिक इंडिकेटर, इंडिकेटर ध्यान से देखना जरा, है ना। एसिडिक इंडिकेटर में जो इंपॉर्टेंट एग्जांपल है वो है फिनोफ्थलीन। एसिडिक इंडिकेटर में आपका जो इंपॉर्टेंट एग्जांपल है वो है फिनोफ्थलीन, ये आपको याद रखना है ना, फिनोफ्थलीन होता है। और बेसिक इंडिकेटर जो है वो है मिथाइल ऑरेंज। क्या है बेटा? Methyl orange. Acidic indicator मतलब जो H प्लस देते हैं, बेसिक इंडिकेटर जो OH माइनस देते हैं। तो अगर मैं इसकी रिएक्शन लिखता हूं, ध्यान से देखना, अगर मैं रिएक्शन लिखूं तो HPH को एक्चुअल में ऐसे डिनोट करते हैं। इस पीएच का मतलब फिनाइल नहीं होता, इस पीएच का मतलब है पीएच माइनस के फॉर्म में ये मिलेगा। क्यों? जब ये टूटेगा तो अगर मैंने एसिडिक इंडिकेटर बोला तो एसिड का मतलब क्या होता है? H प्लस देना, और क्या बनाएगा? पीएच नेगेटिव। तो ये पीएच नेगेटिव, आप इसको ये मत समझना कि ये पीएच नेगेटिव है, ये वाला पीएच नेगेटिव नहीं है। फिनोफ्थलीन का जो नेगेटिव पार्ट होता है वो आपका पीएच नेगेटिव होता है ना। तो ये कहानी है इसकी। ये हो गई एसिडिक इंडिकेटर की। एसिडिक इंडिकेटर होगा तो इसका कुछ अपना आयोनाइजेशन कांस्टेंट होगा के, या कई बार आप इसको के इंडिकेटर भी लिख देते हो, के इन, इन मतलब इंडिकेटर, इंडिकेटर के लिए डिसोसिएशन कांस्टेंट। सिमिलरली अगर मैं मिथाइल ऑरेंज के बारे में बात करूं तो मिथाइल ऑरेंज को ऐसा लिखते हैं MEOH। और अगर बेसिक इंडिकेटर है तो बेटा क्या देगा ये? OH माइनस देगा, ठीक। अब इस Me का मतलब मिथाइल मतलब ये नहीं है, ये ध्यान रखना, मिथाइल ऑरेंज का मतलब CH3OH नहीं होता। कई लोग क्या कहते हैं Me को CH3 लेते हैं, ऐसा नहीं करना है ना। Me प्लस मतलब एक अलग ही पार्ट होता है। इनके बड़े-बड़े स्ट्रक्चर्स होते हैं जो कि मैं अभी यहां नहीं बता रहा हूं, आप गूगल करके देख सकते हो फिनोफ्थलीन का स्ट्रक्चर क्या होता है और मिथाइल ऑरेंज का क्या होता है ना। तो अगर मैं आपसे बात करूं या एक काम करूं आपको दिखा दूं क्या, जब अपने पास स्मार्ट बोर्ड है तो देख ही लो जरा। फिनोफ्थलीन देखो, फिनोफ्थलीन एक्चुअल में होता है आपका, इससे आपको क्लियर समझ में आ जाएगा, ध्यान से देखना। डायग्राम कहां मिलेगा, छोटा सा है, इधर दिख रहा है आपको? नहीं दिख रहा है, बहुत ही छोटा है, बहुत ही ज्यादा छोटा है। ये वाला दिख रहा है? हाँ ये दिख रहा है, ठीक है, ध्यान से देखना जरा। अगर मैं आपसे बात करूं, इसको मैं यहां पे ले लेता हूं तो आपको क्लियर समझ में आ जाएगा।
देखो एक्चुअल में फिनोफ्थलीन ऐसा है, ये है आपका फिनोफ्थलीन, है ना। अब आपको शायद दिख रहा होगा, दिख रहा है क्लियर? हम्म, ये है आपका फिनोफ्थलीन। देखो इसमें जो H निकलता है वो ये वाला या ये वाला, इनमें से H निकल सकता है ना। मतलब इसका जो एनायनिक पार्ट होगा वो पीएच नेगेटिव हम बोलते हैं। इसका एनायनिक पार्ट ऐसा हो सकता है कि मैं यहां पर प्लस यहां माइनस लगा दूं, ठीक है, तो H प्लस निकल जाएगा, यहां प्लस यहां माइनस लगा दूं। मतलब एक तरीके से क्या इतना बड़ा स्ट्रक्चर है इसका, आपको स्ट्रक्चर वगैरह याद नहीं रखना होता, इसलिए हम इसको एच पी एच लिख देते हैं, है ना। तो H निकल जाता है तो बाकी पार्ट क्या बचा, पीएच नेगेटिव पार्ट बचा, है ना। तो ये है तुम्हारा क्या, फिनोफ्थलीन। समझ गया कहानी? तो जो बड़ा सा स्ट्रक्चर है उसका जो एनायनिक पार्ट है वो फिनोफ्थलीन है। सिमिलरली मिथाइल ऑरेंज भी ऐसा ही होता है, सी एच थ्री ओ एच नहीं होता, ध्यान रखना। मैं आपको दिखा देता हूं तो आपको अच्छा लगेगा। मिथाइल ऑरेंज देखना जरा ध्यान से, मिथाइल ऑरेंज जो होता है वो आपका कहां गया, ये दिख रहा है, सही है। इसको और बड़ा वाला स्ट्रक्चर ले लेते हैं कोई जो आपको दिख जाए। मिथाइल ऑरेंज ये है, कोई अच्छा सा स्ट्रक्चर लेते हैं ताकि आपको समझ में आ जाए उससे। यही वाला ले लेते हैं, दिखना तो चाहिए वैसे। हैंग हो गया क्या? <clears throat> ये है आपका देखो मिथाइल ऑरेंज, ऐसा दिखता है आपको, दिख रहा होगा आप तो, ऐसा दिखता है मिथाइल ऑरेंज, ठीक है। तो इसका मतलब सी एच थ्री ओ एच नहीं होता, बस देख लो एक बार, ऐसा दिखता है मिथाइल ऑरेंज, है ना। और ये है आपका फिनोफ्थलीन, ओके। तो ये कहानी है, फिनोफ्थलीन एसिडिक इंडिकेटर और मिथाइल ऑरेंज क्या होता है, बेसिक इंडिकेटर। और यहां मैं क्या लिख सकता हूं बेसिक इंडिकेटर के लिए, केबी या फिर के इन भी लिख सकते हो, है ना। के इन मतलब इंडिकेटर के लिए, है ना।
ऐसा क्लियर है ना, थोड़ा सा देख लो, ये फिनोफ्थलीन है, ये मिथाइल ऑरेंज है। तो ये एसिडिक इंडिकेटर और ये बेसिक इंडिकेटर होता है। इसके लिए हम केबी लिख सकते हैं या केएन बोलो, इसके लिए के या फिर केएन, ये केएन अलग और ये केएन अलग होगा, ये ध्यान रखना है ना, ये के होगा वो केबी होगा। समझ गए कहानी। अब हम इसकी पीएच कैलकुलेशन करेंगे, ध्यान से देखना जरा, है ना। अगर मैं calculation of pH of indicator की बात करूं तो ध्यान से देखेंगे, अगर पीएच कैलकुलेशन की बात करें तो बहुत सिंपल सा है, जैसे आपका बफर था ना, बफर, बफर सॉल्यूशन सिमिलर वैसा ही होता है, ऐसा लिखा है, ठीक है। ये मैं आपको एसिडिक के लिए बता रहा हूं, सिमिलर हम बेसिक के लिए भी लिख लेंगे। तो H I N, H plus I N minus में टूटा, बता दो जरा के कैसे लिखोगे बेटा, के लिखोगे क्या, concentration of H plus into concentration of I N minus divided by concentration of H I N, यही लिखते हो, प्रोडक्ट अपॉन रिएक्टेंट ही लिखते हो ना, है ना, तो वही लिखा है मैंने। तो ये आ गया आपका के। अब मैं यहां से H plus निकालूंगा। अच्छा ये सीधा सा है यार, देखो ये जो फॉर्मूला है ना ये मिलता जुलता है बफर से, तो मैं बफर का ही सीधा लिख देता हूं फॉर्मूला। क्या ध्यान से देखना जरा, अगर मैं इसको सॉल्व करूं तो इसका पीएच क्या लिखते थे, बफर का फॉर्मूला याद होगा आप लोगों को, क्या, पीके प्लस लॉग ब्रैकेट में सॉल्ट, सॉल्ट यहां पर क्या बोलोगे, I N minus part, और डिवाइडेड बाय एसिड, एसिड क्या बोलोगे, एच आई एन, बस ये बन गया आपका फॉर्मूला, ठीक है। और इस पीएच को आप बोल सकते हो P K, sorry P of indicator, P of indicator मतलब पिन, और पी के ए को बोल सकते हो पी के ऑफ इंडिकेटर, ऐसा भी लिख सकते हो आप, है ना। तो इसकी जगह ये और इसकी जगह ये भी लिखा जा सकता है, आप तो बस ये ध्यान रखो, ज्यादा इसके चक्कर में मत पड़ो। pH is equal to PK plus log I N minus upon H I N. तो ये जो I N minus होता है ना, I N minus, ये, ये I N minus आपका होता है, या एक काम करता हूं इसी फॉर्मूले में लिख देता हूं, अच्छा रहेगा। मैं इस फॉर्मूले को ऐसे लिख रहा हूं, देखो pH is equal to pKa plus log ionized part, ionized, ionized part उसकी कॉन्सेंट्रेशन अपॉन एच आई एन को बोलते हैं अनआयोनाइज्ड पार्ट, अनआयोनाइज्ड पार्ट उसकी कॉन्सेंट्रेशन। तो ये आप फॉर्मूला ध्यान रखना, क्या pH is equal to pK plus concentration of क्या ionized upon unionized part. Similarly अगर मैं आपसे बात करूं बेसिक इंडिकेटर की, तो अब आप क्या करोगे, अगर मैं बेसिक इंडिकेटर की बात करूं तो सिमिलर यही फॉर्मूला आएगा, बस यहां क्या हो जाएगा, देखो बेसिक इंडिकेटर को आप रिप्रेजेंट करोगे I N O H से, ऐसे लिखोगे ना, तो I N plus indicator का प्लस पार्ट और क्या देता है OH माइनस, और इसके लिए केबी लिखोगे। तो आपका जो फॉर्मूला यहां पर है ना, ये, ये फॉर्मूला ऐसा दिखेगा, कैसा, पीएच की जगह आ जाएगा pOH is equal to pKb plus log salt upon base होगा, अगर बेसिक बफर की तरह आप लिखना चाहते हो तो मैं क्या लिखूंगा, I N plus ये upon I N O H, I N plus upon I N O H. तो मतलब सिमिलर बफर जैसा ही मैंने लिखा है, है ना। बस अब ये क्या बोल दोगे आप यहां पर, पीओएच इज इक्वल टू बेटा बोल दोगे pKb plus log I N plus जो होता है वो क्या बोलोगे, आयोनाइज पार्ट, क्या बोलोगे, आयोनाइज्ड पार्ट, और I N O H को क्या बोलोगे, अनआयोनाइज्ड पार्ट, ऐसा बोलोगे बेटा, है ना, ठीक है, अनआयोनाइज्ड पार्ट। तो हम इस तरीके से पीओएच लिखते हैं। तो बहुत सिंपल सा है, एक ये फॉर्मूला ध्यान रखना, एक ये फॉर्मूला ध्यान रखना, इससे आपका काम हो जाएगा, न्यूमेरिकल इंडिकेटर के बन जाएंगे, है ना। अब ये जो एच आई एन होता है ये अनआयोनाइज है, I N minus ionise है, यहां I N O H unionise है, I N plus ionise है, ठीक है बेटा, ऐसा होता है। चलें आगे, तो ये फॉर्मूले ध्यान रखना। अब हम एम आई स्टार वाला पॉइंट लिख रहे हैं, ध्यान से देखना जरा। एम आई स्टार मतलब इंपॉर्टेंट पॉइंट है ना। तो एम आई स्टार क्या कहता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मतलब मुंबई इंडियंस नहीं है, ध्यान रखना। एम आई स्टार ये कहता है कि एच पी एच, जिसको हम क्या बोलते थे, phenolphthalein, is used in basic medium. क्यों? क्योंकि ये खुद H plus देता है और बेसिक मीडियम में यूज करेंगे तो रिएक्शन वगैरह होगी और कलर चेंज करेगा। यूज इन बेसिक मीडियम, ठीक है, जब आपका टाइट्रेशन में बेसिक नेचर दिखाए तो एच पी एच यूज करते हैं, और MEOH is used in acidic medium, ठीक है, ध्यान से देखो जरा। MEOH की अगर हम बात करें तो पीएच 3.1 से 4.4 के बीच में, और ये रेड और येलो कलर जो होता है ये किस किस का होता है, ध्यान से देखना जरा। एक्चुअल में MEOH जो होता है, MEOH मैं यहां लिख देता हूं, MEOH जो होता है वो बनाता है क्या, Me plus और OH माइनस, ठीक है। इसका रेड कलर होता है और इसका येलो होता है। और HPH की अगर बात करें तो H प्लस और पीएच माइनस, ठीक है, ये कलरलेस होता है और ये पिंक कलर का होता है, ठीक है। तो कलर कैसे चेंज होता है, HPH कलरलेस है उससे पिंक कलर होता है, और MEOH कहां से कहां होता है, उल्टा लिखा है यहां पर, रेड नहीं, इसका येलो और उसका रेड होता है, इसका येलो कलर होता है MEOH का, और जो आयोनाइज फॉर्म है वो रेड होता है, ठीक है, यहां सही कर लो, येलो to red, है ना, ऐसा होता है। तो कहानी यह है कि ये कलरलेस है, ये पिंक कलर का और ये येलो कलर का और ये रेड कलर का, मतलब जहाँ भी कलर चेंज हो जाए मतलब हम वहीं पे चीजें रोक देंगे। और इनकी ये जो है ना, ये, ये पीएच रेंज है इनकी, इनकी क्या है, ये पीएच रेंज है। तो H P H H plus देता है तो ये बेसिक मीडियम में यूज करते हैं, और एम ई ओ एच क्या देता है, ओ एच माइनस, तो ये एसिडिक मीडियम में यूज करते हो। तो ध्यान रखना इसको, है ना। और ये कलर थोड़ा सही कर लो, ये येलो और ये रेड होता है, वो कलरलेस और ये पिंक होता है। आगे बढ़े, चलो अब देखो न्यूमेरिकल कैसे करना है। बिल्कुल सिंपल सा एक फॉर्मूला मैंने बताया आपको, उसी को अप्लाई करेंगे। बहुत सिंपल है यार, ज्यादा कुछ है भी नहीं। Find pH of acidic indicator at three by fourth equivalence point. इसका मतलब क्या है, इसका मतलब समझ लो पहले ये चीज क्या है। Three by fourth equivalence point का मतलब ये है कि three by fourth ionised part है। क्या है, आयोनाइज्ड पार्ट है। अगर three by fourth ionised part है तो क्या मैं बाय डिफॉल्ट ये लिख सकता हूँ कि वन बाई फोर अनआयोनाइज होगा? सीधी सी बात है ना, अनआयोनाइज पार्ट होगा। अरे भाई एक बात बताओ, थ्री बाई फोर अगर चला गया तो कितना बचा, वन बाई फोर ही बचा ना, ठीक है। और एसिडिक इंडिकेटर की बात कर रहे हैं तो मैं एच आई एन लिख लेता हूँ ऐसा, ये एच प्लस और ये क्या आएगा, आई एन माइनस। आपसे बोला है कि ये थ्री बाई फोर आ गया तो ये वन बाई फोर बचा, मतलब वन बाई फोर इसकी कॉन्सेंट्रेशन ले लो, थ्री बाई फोर इसकी कॉन्सेंट्रेशन ले लो और फॉर्मूला लगा दो। फॉर्मूला आपको पता ही है, pH is equal to P K, P K निकाल लो इसका। अगर के है टेन की पावर माइनस सेवन तो पी के सेवन हो जाएगा, माइनस लॉग के होता है, तो सेवन प्लस लॉग ऊपर क्या होता है, आयोनाइज पार्ट, मतलब three by four upon unionised part, unionised part मतलब वन बाई फोर। तो ये आप सॉल्व कर लो, ये कट गया। लॉग थ्री कितना होता है, लॉग थ्री होता है पॉइंट फोर एट, तो ये आंसर आ जाएगा आपका सेवन पॉइंट फोर एट इसकी पीएच। तो इतने सिंपल क्वेश्चन होते हैं, बस आपको थोड़ा फॉर्मूला ध्यान रखना है कि क्या लगाना है और ये टर्म्स का मतलब पता होना चाहिए, है ना, समझ गए। आगे बढ़े, एक और क्वेश्चन कह रहे हैं आपसे, देखो a weak acid type indicator was found to be 60% dissociated at pH 9, find percentage DOD at pH 8। आपको Ka नहीं दे रखा है इसका, तो आपको करना क्या है, प्रोसेस बता देता हूँ पहले क्या है। ये जो लिखा है ना 60% डिसोसिएटेड, मतलब मुझे डीओडी दे रखी है, पीएच दे रखा है, तो मैं पहली बार जब फॉर्मूला लगाऊँगा तो वहाँ से पीकेए निकालूँगा और दोबारा से फॉर्मूला पुट कर दूँगा और परसेंटेज डीओडी निकालूँगा और उस टाइम पे एच प्लस कॉन्सेंट्रेशन आपकी टेन की पावर माइनस एट, क्योंकि पीएच एट है। ध्यान से देखना कैसे कर रहा हूँ। पहले मैं फॉर्मूला लगा रहा हूँ pH is equal to pK plus log, acidic indicator है ना, तो I N minus upon H I N, यही होता था।
अब मुझे एक बात बताओ, एच आई एन को अगर आप तोड़ोगे तो कैसे टूटेगा? H plus I N minus ऐसे टूटेगा। इसका इक्विलिब्रियम मैं लिख रहा हूं, कुछ नहीं दिया तो मैं इसको वन मान लेता हूं। इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन वन, ये जीरो जीरो, वन में से एक्स कम कर दिया तो डीओडी क्या बोलोगे? एक्स बाई वन बोलोगे ना डीओडी, है ना। इधर एक्स बनेगा, इधर एक्स बनेगा, क्लियर। अब यहां तो तुम्हें H प्लस कॉन्सेंट्रेशन दे ही रखी है, ठीक, तो तुम यहां पर एक्स ना लिख के H प्लस कॉन्सेंट्रेशन लिख दो। कितना? पीएच नाइन दिया है ना, पीएच नाइन दिया है तो H प्लस कॉन्सेंट्रेशन टेन की पावर माइनस नाइन आएगी, तो H प्लस दे रखा है और एच आई एन से एक्स बना और ये एक्स बना, मतलब ये एक्स टूटा और ये एक्स बना, ठीक है। अब मैं यहां पर पुट कर रहा हूं, तो पीएच आपकी नाइन थी, ठीक है, तो पीएच सीधे नाइन पुट कर दी। पीके कितना है? पीके निकालना है, ठीक, प्लस लॉग, वैसे तो ये भी लिखने की जरूरत नहीं थी, सीधा पुट कर देते पीएच नाइन, चलो फिर भी चलो लिख लिया तो कोई बात नहीं। लॉग आई एन माइनस कितना? आई एन माइनस है एक्स, ठीक है, नहीं पहले तो आपको सिक्सटी परसेंट दे रखा, ठीक है, x upon one minus x ऐसा है, ठीक है। तो पहले आपको सिक्सटी परसेंट दे रखा है तो सिक्सटी परसेंट पुट कर दो, तो यहां सिक्सटी रखोगे, मतलब सिक्सटी का कितना है, मतलब पॉइंट सिक्स रखोगे, वन माइनस पॉइंट सिक्स, ठीक है, तो nine is equal to P K, बस थोड़ा सा कैलकुलेशन है, point six upon one minus point six, क्योंकि डीओडी आपको कितना दे रखा है sixty percent, point six by point four आ जाएगा, ये सिक्स बाई फोर आ जाएगा, सिक्स बाई फोर कितना होता है थ्री बाई टू, तो nine is equal to P K plus log point six by point four, ऐसा दिखेगा। चलो मैं सॉल्व ही कर देता हूं पूरा, ऐसा दिखेगा, जिसको मैं सिक्स बाई फोर लिख सकता हूं, लॉग सिक्स बाई फोर, और लॉग सिक्स बाई फोर कितना हो जाएगा, टू से डिवाइड कर दो, लॉग थ्री बाई टू, और अब लॉग का फॉर्मूला लगा दो, log three minus log two, तो nine is equal to P K plus log three minus log two. Log three कितना होता है पॉइंट फोर एट, और लॉग टू कितना होता है माइनस पॉइंट थ्री जीरो, तो ये पॉइंट वन एट आ जाएगा। Nine is equal to P K, ये आ जाएगा आपका प्लस पॉइंट वन एट, तो यहां से तुमने पी के निकाला, nine minus point one eight, eight point eight two आ जाएगा, सही है ना, सही है, <laughs> हाँ ठीक। ये अभी तुमने पी के निकाला, ठीक है। अब मैं दोबारा से यही स्टार्ट कर रहा हूं, पी के पॉइंट एट टू अब तुम यहां पुट करोगे और पीएच तुम पुट करोगे एट, और यहां से आई एन माइनस और एच आई एन ये रख के एक्स निकाल लेंगे, आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो ध्यान से देखना जरा मैं क्या करने वाला हूं।
देखो pH is equal to pK, दोबारा से यही सब फॉर्मूला लगेगा, ठीक है, ये हटा देता हूं मैं। अब यहां तुम क्या रखोगे, देखो अब यहां पीएच क्या रखोगे, 8 रखोगे, और पीके क्या रखोगे, ये निकाल लिया ना, पीके बदलता थोड़ी है, 8.82 प्लस लॉग इसको रखोगे x upon one minus x, तो यहां से अब आप x निकाल लोगे, ठीक है, तो इसको यहां ले गए तो माइनस पॉइंट एट टू आ जाएगा और is equal to log x upon one minus x. अब इस माइनस को प्लस बनाना है तो लॉग में पलट दो, तो point eight two is equal to log one minus x upon x, ठीक है। अब इसको सॉल्व करना है, point eight two nearly log seven होता है, ठीक है, लॉग सेवन लेता हूं, लॉग सेवन के आसपास होता है अप्रोक्सीमेशन यहां पे थोड़ा सा, one minus x upon x, तो यहां से तुम्हारा one minus x upon x seven आ गया, लॉग लॉग कट गया, तो ये तुम्हारा क्या आ गया, सेवन आ गया, ठीक है, ध्यान से देखना। तो seven is equal to one minus x upon x, seven x is equal to one minus x, eight x is equal to one, x आ गया आपका वन बाय एट। तो परसेंटेज डीओडी क्या आ गई आपकी, परसेंटेज में क्या करोगे, सौ by eight is the final answer, बारह के आसपास, ठीक है। तो इस तरीके से आपको सॉल्व करना है, इतना परसेंटेज। क्वेश्चन क्लियर है क्या था, सिक्सटी परसेंट पे पीएच दे रखी थी, अब हमें पीएच दे रखी है आठ, तो परसेंटेज डीओडी क्या है, तो पीके जो है ना वही निकालना था, पहले से पीके निकालो दूसरे में पुट कर दो। देख लो आप जरा एक बार अच्छे से नोट भी कर लेना, पॉज करके देखो क्या किया हमने, है ना। यहां देखो आगे बढ़ते हैं, तो इंडिकेटर का काम खत्म हो गया, बस उतना आपको पता है तो आप कर लो क्वेश्चन। अब चलते हैं पीएच कर्व पर। एसिड बेस टाइट्रेशन के लिए कुछ कर्व होते हैं, ठीक है, तो मैं आपको एक समझा देता हूं, बाकी सारे आप बना सकते हो, है ना, बाकी मैं सारे के कर्व बता दूंगा, बाकी डिटेल में एक समझा देता हूं। मेरे पास एक कंटेनर है, इस कंटेनर में 50 ml ऑफ 0.1 मोलर क्या पड़ा हुआ है, एसिटिक एसिड पड़ा हुआ है, ठीक है। तो मैंने क्या ले लिया, ये वीक एसिड। वीक एसिड तो कुछ इसका के दे रखा होगा और एसिडिक एसिड का के गिवन है आपको 10 की पावर माइनस फाइव, ये कहानी पहले से गिवन है। इधर मेरे पास है 0.1 मोलर NaOH, ठीक है, और यहां पर वॉल्यूम की रीडिंग्स होंगी कुछ इस जगह, ठीक है, यहां पर वॉल्यूम की कुछ रीडिंग्स होंगी, ओके। अब हम क्या करेंगे, यहां से धीमे धीमे NaOH डालेंगे, यहां से हम धीमे धीमे NaOH इसमें डालेंगे और NaOH इसमें डालेंगे तो NaOH एसिडिक एसिड से रिएक्शन करेगा। क्या रिएक्शन करेगा बेटा, acetic acid plus NaOH एक्चुअल में यहाँ पर नॉब होती है, ठीक है, इस नॉब को खोलते हो तो यहाँ से ये गिरता है धीमे धीमे, है ना। तो जब इसकी रिएक्शन होगी तो क्या होगा, C H three C O N A बनाएगा प्लस वाटर बनेगा, ऐसा दिखेगा आपको, सही है ना। तो जब रिएक्शन होगी तो न्यूट्रलाइजेशन होगा, सॉल्ट बनेगा, सही बात है, एसिड बेस की रिएक्शन हो रही है, क्लियर है। तो रिएक्शन जब हो रही है तो पीएच किस तरीके से बदल रहा है सॉल्यूशन का, वो हमें स्टडी करना होता है। तो जितना वॉल्यूम हम मिलाते जाते हैं वो हम एक्स एक्सिस पर रखते हैं, और जो हम पीएच ऑब्जर्व करते हैं इसकी वो हम वाई एक्सिस पर रखते हैं और एक कर्व ड्रॉ कर देते हैं। तो हम क्या करेंगे, एक एक केसेस धीमे धीमे स्टडी करेंगे। कैसे, मैंने ये मान लिया सबसे पहले NaOH मैंने डाला ही नहीं, सिर्फ यही पड़ा हुआ है सॉल्यूशन। तो स्टार्टिंग कहां से होगी पीएच की, तो इसकी पीएच निकाल लें हम। तो स्टार्टिंग में तो मुझे वीक एसिड गिवन है ना, तो अगर मुझे वीक एसिड गिवन है तो केस वन क्या, केस वन लिख रहा हूं, when zero M L of NaOH is added. Zero M L का मतलब क्या है, कुछ नहीं डाला है ना। जब NaOH आपने डाला ही नहीं, ठीक है, जब NaOH डाला ही नहीं तो सिर्फ क्या था, एसिड था। तो एसिड की पीएच का फॉर्मूला आपको पता है वीक एसिड का क्या होता है, पीएच इज इक्वल टू आधा पीके माइनस लॉग सी, यही होता था, यही होता था, याद करो जरा ओस्टवाल्ड डाइल्यूशन लॉ वाला ये। तो अब मुझे पीएच निकालना है तो pH is equal to one by two, pK कितना आ जाएगा, अगर के तुम्हारा टेन की पावर माइनस फाइव है तो बेटा पीके पांच हो जाएगा, माइनस लॉग सी कितना है पॉइंट वन, मतलब टेन की power minus one, minus one आगे आएगा तो ये हो जाएगा पांच प्लस एक छह होता है, छह बाई दो तीन होता है, तो पीएच आपका तीन आएगा। शुरुआत कहां से होगी, तीन से होगी, ठीक है। तो जब तुमने, जब तुमने कुछ नहीं मिलाया था, सिर्फ एसिड था, तो पीएच तीन है। क्लियर है, नोट करो इसे। अब हम इसमें धीमे धीमे मिलाते जाएंगे, है ना, क्लियर, ठीक। अब हम क्या करेंगे, इसी में ही एडिट करते जाएंगे। अब देखो यहां पर जीरो एम एल की जगह दस एम एल मिला रहा हूं मैं, ठीक है, ध्यान से देखना। जब आपने ten M L, ten M L NaOH मिलाया तब क्या हुआ, इसको अपन केस को ऊपर कर लेते हैं, केस टू हो जाएगा ये, यहां लिख देता हूं मैं, ठीक है, और रिएक्शन को अपन थोड़ी सी नीचे ले लेते हैं, ठीक।
और इसको मैं क्या लिख रहा हूं, केस वन नहीं है, ये केस टू है, ठीक है। अब स्टार्ट कर रहे हैं अपन। जब आपने 10 एम एल NaOH मिलाया, 10 एम एल मिलाया तो मुझे बताओ एसिटिक एसिड के मिलीमोल पहले कितने थे? 50 इंटू पॉइंट वन कितना होता है? 5। ये मिलीमोल है। ये क्या लिख रहा हूं मैं? मिली मोल 5। NaOH के कितने? पॉइंट वन कॉन्सेंट्रेशन थी और 10 एम एल तुमने मिलाया, मतलब एक। तो यहां से कहानी शुरू है, 5 1 0 0, लिमिटिंग रिएजेंट लगाओ, ये खत्म हो जाएगा, ये 5 में से एक कम कर दो, इतना बचेगा, और जो छोटा होता है वो यहां पहुंचा दो, ऐसा दिखेगा आपको, ठीक है। तो 5 में से एक गया कितना? 4 0 1 1, ऐसा दिखेगा। अब वाटर तो खैर सॉल्यूशन में ही होता है, मतलब मेरे पास क्या प्रेजेंट है, ध्यान से देखना जरा, मेरे पास क्या प्रेजेंट है? वीक एसिड और वीक एसिड स्ट्रॉन्ग बेस का सॉल्ट, मतलब ये तो बेटा बफर बन गया। और मैंने आपको पहले ही बोला था कि वीक एसिड स्ट्रॉन्ग बेस का अगर आप मिक्सचर बना रहे हो और स्ट्रॉन्ग बेस के मोल कम है, वीक एसिड के मिली मोल ज्यादा है, तो वो बफर होता है। ये हमने बफर में भी सीखा था। तो ये बफर सॉल्यूशन बन गया, और बफर सॉल्यूशन बन गया तो उसकी पीएच कैसे निकलती है? PK plus log salt upon acid, ऐसी निकलती है उसकी पीएच, है ना। तो अब बेटा ये बफर बन गया, तो पीके कितना है? पीके कितना है? 5 प्लस लॉग सॉल्ट कितना है? 1, और एसिड कितना बचा? 4। इसको सॉल्व कर लो, ये आ जाएगा आपका 5 माइनस लॉग 4, और लॉग 4 कितना होता है? लॉग 2 का डबल, लॉग 2 होता है 0.3 का डबल 0.6, तो ये आ जाएगा 4.4। तो पहले पीएच कितनी थी? देखो जब आपने एसिटिक एसिड नहीं मिलाया था तो पीएच, तो सॉरी NaOH नहीं मिलाया था तो पीएच 3 थी, जब आपने NaOH मिला दिया अब बफर सॉल्यूशन बन गया तो पीएच 4.4 है। ये कब आया आपका? जब 10 ml मिलाया। क्लियर? पॉज करके नोट करो, फिर 20 ml मिलाएंगे, धीमे धीमे इसका वॉल्यूम बढ़ाते जाएंगे। पहले कुछ नहीं डाला था, फिर 10 ml आया, फिर 20, ऐसे ऐसे करते जाएंगे, ठीक है। तो 20 ml NaOH ऐड करोगे तो क्या होगा, ध्यान से देखना। 10 की जगह मैं क्या कर रहा हूं यहां पर 20 कर रहा हूं। When 20 ml of NaOH is added, तो क्या चेंज आएगा? 20 इंटू पॉइंट वन मतलब 2 हो जाएंगे इसके मिलीमोल। इसके मिलीमोल कितने हो जाएंगे? 2 हो जाएंगे, ठीक है। और अब यहां पर ये खत्म हो जाएगा, ये 5 में से एक नहीं, अब कितना कम होगा? 2 कम होगा, ठीक है। और यहां एक नहीं बनेगा, यहां क्या क्या बनेगा? दो दो बनेंगे, ठीक है। यहां 3 बचेगा, ये 2 मिनी छोटा था तो 2 यहां, 2 यहां, मतलब ये 2 ऐसा। तो अब आपका कितना कितना प्रेजेंट है? 2 और 3, ठीक है। तो सॉल्ट कितना है? 2 और ये 3, तो यहां से इसको हटा देते हैं, लॉग के अंदर कितना आ जाएगा, दो बाय तीन। अभी भी बफर है ये, है ना, क्यों, क्योंकि सॉल्ट प्रेजेंट है और वीक एसिड प्रेजेंट है। तो ये आएगा अब आपका आंसर। देखो तो फाइव प्लस लॉग टू कितना होता है, पॉइंट थ्री, और लॉग थ्री होता है पॉइंट फोर एट। मैंने log A upon B, log A minus log, log A minus log B का फॉर्मूला हो गया है ना। तो फाइव ये आ जाएगा आपका माइनस पॉइंट वन एट, सही है ना, पॉइंट फोर एट और, अ, point three zero minus point one eight, और ये आ जाएगा फोर पॉइंट एट टू, सही है, आठ दो दस, आठ एक नौ एक दस, चार एक पाँच, ऐसा। पहले अब, अब कंपेयर कराते जाओ आप, क्योंकि इसी से ही तो कर्व बनाना है। सबसे पहले जब कुछ नहीं मिलाया था तो पीएच तीन आई थी, ठीक है, आपने दस एम एल मिलाया तो पीएच बढ़ गई, फोर पॉइंट फोर हो गई, क्यों, बफर बनता जा रहा है। अब पीएच थोड़ी और बढ़ गई, फोर पॉइंट फोर से फोर पॉइंट एट टू चली गई, कब, ट्वेंटी तक। अब मुझे एक बात बताओ, ट्वेंटी की जगह जैसे ही मैं थर्टी करूँगा तो पीएच थोड़ी और बढ़ेगी, देख लो जरा। अगर मैं ट्वेंटी की जगह यहां थर्टी कर दूँ, अच्छा ये केसेस भी आपका केस वन केस टू, ये था केस वन, ये था केस टू, ये था केस थ्री, ठीक है, तो इसको केस टू को केस थ्री बना देता हूं। अब आप थर्टी पे जा रहे हो, ठीक है, अब आप कहां जा रहे हो, थर्टी पे जा रहे हो, ध्यान से देखना, थर्टी पे। तो अब ये हो गया आपका केस फोर, कितना मिलाना है, बीस की जगह कितना करना बेटा, तीस। तो क्या चेंज आएगा, तीस एम एल एनएओएच और एनएओएच की कॉन्सेंट्रेशन पॉइंट वन, तो तीन आ जाएगा, यहां तीन हो जाएगा, तो दो की जगह हो जाएगा तीन, ठीक है, ये दो की जगह हो जाएगा तीन, ये दो की जगह तीन, ये दो की जगह तीन, यहां दो की जगह तीन और पांच माइनस तीन यहां दो हो जाएगा, है ना, ऐसा सही है ना। हम्म, तो अब देखो जरा सॉल्ट, फिर से देखो जरा, सॉल्ट प्रेजेंट है और वीक एसिड प्रेजेंट है, अभी भी बफर है, है ना, तो अभी भी बफर है, मतलब ये तीन दो हो जाए, दो तीन की जगह तीन दो हो जाएगा, ऐसा दिखेगा, ठीक है। और लॉग तीन माइनस लॉग दो दिखेगा अब आपको, five plus log three minus log two, मतलब five plus point four eight minus point three zero, तो पॉइंट वन एट आ जाएगा और फाइव पॉइंट वन एट आ जाएगा आपका ये। तो पहले कितना था देखो, केस थ्री में कितना था फोर पॉइंट एट टू, अब कहां चले गए फाइव पॉइंट वन एट, तो पीएच बढ़ती जा रही है, ध्यान से देखो, तीन था शुरू में, सबसे पहले तीन था, है ना, 4.4, 4.82, 5.18। अब, अब तो आपको थोड़ा आइडिया लग गया होगा क्या, पहले आपने NaOH नहीं मिलाया था, फिर 10 एमएल मिलाया बफर है, 20 एमएल बफर है, 30 एमएल बफर है, 40 भी बफर है, 50 एमएल पे जैसे ही पहुंचोगे तो दोनों के मिली मोल बराबर हो जाएंगे, तो बफर नहीं, अब सॉल्ट हाइड्रोलिसिस हो जाएगी और पीएच एकदम से बढ़ जाएगी। अब देखना जरा आप, ठीक है, ध्यान से देखना। 30 हो गया, आपकी इच्छा हो 40 तो आप 40 वाला ले लो, मैं सीधे 50 पे चल रहा हूं, है ना। तो मैंने कौन कौन से केसेस लिए, 0 एम एल, 10 एम एल, 20 एम एल, 30 एम एल। आप 40 का ट्राई करना, मैं 50 का बता रहा हूं, ठीक है। 40 में भी बफर ही होगा, क्यों, 40 में यहां 4 हो जाएगा, ठीक है, 4 हो जाएगा तो ये 4 और ये 1, ऐसा हो जाएगा, ठीक है। कर दूं क्या, चलो कर ही देता हूं, छोटा सा ही है। 40 एम एल ले लो फटाफट से, 40 तो यहां क्या हो जाएगा, 4 हो जाएगा, 40 इंटू पॉइंट वन, ये 4 हो जाएगा, तो अब यहां 4 बनने लगेगा, यहां 4, यहां 4, 4 4 4, 5 माइनस 4 इधर, ठीक है, 5 माइनस 4 कितना होता है बेटा, 1 होता है ना, ऐसा। तो अब ये आ जाएगा लॉग 4 बाय 1, यहां पर लॉग 4 बाय 1, लॉग 4 कितना होता है, लॉग 2 का डबल, तो 0.6, तो ये 5.6 हो जाएगा। अब देखो जरा आप, 5 केस हो गए, ध्यान से देखना जरा। केस 1 3 आया था, केस 2 4.4 आया, केस 3 4.82 आया, केस 4 5.6 आया, ठीक है, केस 4 का, सॉरी 20 30 वाला कहां गया, अच्छा 30 एम एल कॉपी नहीं किया था, 20 से आप सीधे, तो इसको थोड़ा सा पीछे ले लेते हैं। चलो मैं 30 का दोबारा से सॉल्व कर देता हूं, 30 वाला कॉपी नहीं किया, सीधे 40 पे आ गए। 30 का कितना आया था, 5.18 आया था शायद, ऐसे ही था ना। चलो 40 का कर दिया मैंने, 30 का मैं फटाफट से लिख देता हूं। केस 4, 20 की जगह कितना किया था अपन ने, 30, ठीक है। अब इसके बाद क्या किया था, यहां पर 2 नहीं था, यहां 3 था, इधर 3 कर दिया था, इधर 3, इधर 3, इधर 3, तो इधर 2 हो गया था, हाँ सही है ना, इधर आपका 2 हो गया था, लॉग 3 बाई 2 आ गया था, हाँ 5.18 बिल्कुल सही आया था।
तो मैं इधर माइनस और इधर प्लस लगा सकता हूं, है ना, ऐसा प्लस 5.18। अब आप देखना जरा ध्यान से, देखो शुरू से स्टार्ट करते हैं। देखो पीएच 3 था, फिर पीएच 4.4 हुआ, 4.82 हुआ, 5.18 हुआ, 5.6 हुआ। पीएच बढ़ता जा रहा है ना, लेकिन स्लोली स्लोली बढ़ रहा है। लेकिन जैसे ही मैं केस 6 पर जाऊंगा, ठीक है, थोड़ा सा आपको लंबा लग रहा होगा प्रोसीजर क्योंकि इसी से ही निकलता है, यही एक आसान तरीका समझने का, बाकी सारे टाइट्रेशन इसी टाइप से वेरी करते हैं ना। अब मैं यहां पर केस 6 कर रहा हूं और कहानी पलट जाएगी अब आपकी। देखो यहां 50 एम एल ऑफ NaOH कर दिया, जैसे ही बेटा तुमने 50 किया अब आएगा मजा। देखो जरा, ये भी 5 हो गया, दोनों बराबर, तो दोनों के दोनों खत्म हो जाएंगे, दोनों के दोनों खत्म हो जाएंगे, और क्या बचेगा आपका, सिर्फ सॉल्ट बचेगा पानी में। 5 और 5, ये 5 और ये भी 5, ऐसा, ठीक है। ये तो खत्म हो गए ना आपके। अच्छा ये दो बार क्यों लिख दिया, एक बार ही लिख लो, ये खत्म हो गए। तो अब तुम्हारा ये फॉर्मूला नहीं लगेगा, ये तो बफर का था। अब तुम्हारा बन गया सॉल्ट हाइड्रोलिसिस। क्यों, ये खत्म हो गया, अब ये बचा ना सिर्फ। और जब सॉल्ट हाइड्रोलिसिस बन जाता है तो वीक एसिड स्ट्रॉन्ग बेस के सॉल्ट की pH seven plus one by two P K plus log C होता है। समझ रहे हो बात को बेटा, ये कहानी समझ में आई? कैलकुलेशन तो हम कर लेंगे। जीरो एम एल पे सिर्फ वीक एसिड था, दस एम एल पे बफर, बीस एम एल पे बफर, तीस पर बफर, चालीस पर बफर, इवन 49 पर भी बफर होगा। जैसे ही पचास एम एल पहुंचेगा NaOH तो वो सॉल्ट हाइड्रोलिसिस बन जाएगा, है ना। तो ये आ गया आपका seven plus one by two, P K कितना है, टेन की पावर माइनस फाइव, तो पी के फाइव है ना, प्लस लॉग सी निकाल लेना। ये तो तुम्हारे मिलीमोल आए ना, ये क्या है, मिलीमोल चल रहे हैं। तो मिलीमोल अगर 5 है तो कॉन्सेंट्रेशन ऑफ सॉल्ट क्या हो जाएगी, ये हो जाएगी आपकी पांच बाय पचास एम एल ये मिलाया और पचास एम एल ये था, सौ एम एल, मतलब ये हो जाएगी कॉन्सेंट्रेशन फाइव इंटू टेन की पावर माइनस टू, है ना। तो यहां पुट कर रहा हूं फाइव इंटू टेन की पावर माइनस टू, ऐसा है। अब आप देखो, अब इसको सॉल्व कर लो, आंसर आ गया क्या, seven plus one by two पांच, ठीक है, और ये आ गया प्लस लॉग पांच और प्लस लॉग की पावर, लॉग टेन की पावर माइनस टू, तो माइनस टू बाहर आ जाएगा, पांच माइनस दो तीन होता है, तो सेवन प्लस तीन और लॉग पांच कितना होता है, लॉग पांच, लॉग पांच, लॉग पांच हम कितना लेते थे, लॉग चार होता था आपका कितना, पॉइंट सिक्स होता था लॉग चार, है ना, पॉइंट थ्री का पॉइंट सेवन लेते थे ये, ठीक है।
सही है। तो पांच माइनस दो तीन प्लस पॉइंट सेवन, ठीक है, थ्री पॉइंट सेवन, तो सेवन प्लस थ्री पॉइंट सेवन का आधा, थ्री पॉइंट सेवन का आधा कितना हो जाएगा, वन पॉइंट एट फाइव, तो ये एट पॉइंट एट फाइव आपका आएगा आंसर। अब आप ध्यान से देखो, जैसे ही सॉल्ट हाइड्रोलिसिस लगा कहानी पलट गई। देखना केस पांच में पीएच 5.6 थी, कब, 40 एमएल पे 5.6 थी, और सीधा अब 8 के ऊपर निकल गई। देखो जैसे ही बराबर आया वॉल्यूम 50-50 आया तो वो 8 के ऊपर कहानी निकल गई। और अब आप इसके बाद जाओगे तो सॉल्ट हाइड्रोलिसिस नहीं लगेगा, क्यों, अब बेस ज्यादा होगा, तो बेस ज्यादा होने की वजह से अब पीएच भयंकर बढ़ जाएगी, अब सीधे 11 12 13 आने लगेगी पीएच, समझ रहे हो। तो शुरू में पीएच धीमे धीमे क्यों बढ़ रही थी, बफर सॉल्यूशन की वजह से। फिर एक पर्टिकुलर पॉइंट पर आया, मतलब 50 पर जैसे ही रीच करा आपने वॉल्यूम, तो सॉल्ट हाइड्रोलिसिस लगा तो पीएच 8 के ऊपर निकल गई। अब इसके बाद आगे बढ़ोगे, इसके बाद आगे बढ़ोगे तो पीएच 11 12 13 में खेलोगे आप। एक मैं इसके बाद वाला केस बताता हूं, अगर 60 एमएल कर दूं तो ध्यान से समझना जरा, बस एक लास्ट समझ लिया आपने तो कहानी खत्म हो जाएगी। केस 7, अगर मैं इसको 60 एमएल कर दूं तो देखना जरा, अगर मैं इसको 60 कर दूं तो ये तो 5 है, ये 6 हो जाएगा, 60 इंटू पॉइंट वन छह हो जाएगा ये आपका, ठीक है। तो ये खत्म हो जाएगा, ये 1 बचेगा, ठीक है, ये 5 5 बचेंगे लेकिन ये 1, क्योंकि ये छोटा है 5 है ना, तो ये 1 बचेगा। तो हम करते क्या थे, मैंने आपको बताया था केस की जब स्ट्रॉन्ग बेस प्रेजेंट हो और सॉल्ट प्रेजेंट हो तो हम स्ट्रॉन्ग बेस से ले लेते हैं, क्योंकि सॉल्ट जो होता है वो पीएच को 7 8 के आसपास रखता है, लेकिन स्ट्रॉन्ग बेस पीएच को 11 12 13 के आसपास रखता है, तो इसके रेस्पेक्ट में इसको नेग्लेक्ट कर सकते हैं। अब ये मत बोलना सर ये 1 है ये 5 है, ये क्यों नेग्लेक्ट कर दिया, 5 तो बड़ा है, भाई इसकी पीएच के कंपेरिजन में हम नेग्लेक्ट कर रहे हैं ना, समझ गए। तो अब क्या होगा, अब आप पीएच कैसे निकालोगे, अब सीधे स्ट्रॉन्ग बेस OH माइनस की कॉन्सेंट्रेशन से निकालोगे। तो OH माइनस कॉन्सेंट्रेशन तुम्हारी क्या आएगी, NaOH क्या है तुम्हारा 1 मिलीमोल है, और वॉल्यूम ऑफ द सॉल्यूशन कितना हो जाएगा, 110 हो जाएगा। क्यों, ये 60 है और वो 50 है, ठीक है। तो ये आएगा 1 बाय एक सौ दस को मैं लगभग, अगर चलो लगभग 100 भी ले लिया तो 10 की पावर माइनस टू आएगा, तो पीओएच कितना आ जाएगा, 2 आ जाएगा, ठीक है, ये मैंने अप्रोक्स लिखा है, पीएच 2 आ जाएगा और पीएच दो, सॉरी पीओएच 2 आ जाएगा, तो पीओएच 2 मतलब पीएच 12 आ जाएगा, तो 12 के आसपास पीएच रहेगा अप्रोक्सीमेटली, या तो 12 है तो 12 के आसपास पीएच रहेगा। समझ रहे हो कहानी? एग्जैक्ट कैलकुलेशन करनी तो आप वन बाय वन वन जीरो से फिर पीएच निकाल के कर सकते हो, मैंने अप्रोक्सीमेट ले लिया समझाने के लिए। तो अब आप देखो जरा केस 7 में क्या हो गया, 8.85 से सीधे जंप करके पीएच कहां चलेगी, 12 पे। तो होता क्या है, पहले पीएच धीमे धीमे बढ़ती है, फिर एक पॉइंट आता है एकदम से बढ़ जाती है और फिर और बढ़ जाती है, ऐसी इस टाइप का करवाएगा, देखना जरा, है ना। तो मैं अब आपको सारी चीजें समझा देता हूं कहानी, और ये टॉपिक खत्म अपना। ध्यान से देखो जरा, बहुत ध्यान से देखना।
जब तुम्हारे पास कुछ नहीं था, पूरा डिटेल में एक बार समझा रहा हूं ताकि अब आपको क्लियर समझ में आ जाए। एक कंटेनर है जिसमें वीक एसिड है, ठीक है, ये उसकी कहानी दे रखी है, वॉल्यूम, मोलैरिटी, के वगैरह और एसिड ये। उस कंटेनर में मैं स्ट्रॉन्ग बेस मिला रहा हूं NaOH, जिसकी मुझे मोलैरिटी पता है, क्लियर। अब उसका वॉल्यूम नहीं पता क्योंकि वही तो मिलाना है तुम्हें, तो धीमे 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 एक एक बूंद डालते जाओ। तो पहले आपने जब कुछ नहीं डाला था तब की कहानी यह है कि सिर्फ आपका वीक एसिड प्रेजेंट था और पीएच 3 थी स्टार्टिंग में, ठीक है। अब आप आगे, आगे बढ़े, आपने नल खोला, थोड़ा थोड़ा पानी मिलाया, 10 एमएल पानी मिला दिया भैया। जैसे ही 10 एमएल मिलाया तो ये पूरी की पूरी कहानी हुई, बफर बना, ठीक है। बफर से मैंने पीएच निकाली 4.4 आई। फिर आपने 10 से और बढ़ाया, 20 पर पहुंचे, 20 एमएल ऐड किया तो भी बफर है, तो पीएच 4.82, देखते जाना पीएच कैसे बदल रही है। फिर आगे बढ़े, 30 एमएल मिलाया, अभी भी बफर है 5.18, बफर है इसलिए तो पीएच धीमे धीमे बढ़ रही है ना। 40 एमएल अभी भी बफर है, पीएच 5.6। जैसे ही तुम 50 एमएल पे पहुंचोगे दोनों के मिलीमोल न्यूट्रलाइज हो जाएंगे और बेटा सॉल्ट हाइड्रोलिसिस बन जाएगा आप, तो पीएच एकदम से बढ़ जाएगी सॉल्ट बनने की वजह से, तो 8.85 बढ़ गई पीएच एकदम से। फिर आप और ज्यादा मिलाओगे, 60 एमएल पहुंचे तो पीएच 8 से और एकदम बढ़ गई, 12 पहुंच गई, ठीक है। 70 मिलाओगे और हो जाएगी 12.4 5 6 ऐसी 13 13.5 ऐसी हो जाएगी। तो वो किस वजह से हो रहा है? मोर OH माइनस की वजह से स्ट्रॉन्ग बेस बच रहा है सॉल्यूशन में, कब? 50 के ऊपर, है ना। तो ये कहानी थी और इसके अकॉर्डिंग अब मैं पीएच कर्व को ड्रॉ कर रहा हूं, तो ध्यान से देखना जरा। तो जो मेरी पीएच वैल्यूज आई उसके अकॉर्डिंग मैं कर्व को ड्रॉ करके आपको दिखा रहा हूं, ठीक है। पहले ये हटा देता हूं मैं, चलो यहां पर पीएच कर्व ड्रॉ करेंगे। तो ये वीक एसिड का किसके साथ है? ये वीक एसिड था, स्ट्रॉन्ग बेस मिला रहे हो ना, तो वीक एसिड में स्ट्रॉन्ग बेस मिला रहे हो, वीक एसिड में स्ट्रॉन्ग बेस मिला रहे हो, ये इसमें मिला रहे हो, है ना, ये कहानी है। तो पीएच कर्व क्या है? स्ट्रॉन्ग बेस मिला रहे हो तो वॉल्यूम ऑफ अल्कली एडेड लिखोगे। अगर मान लो तुम उल्टा करते, वीक बेस में स्ट्रॉन्ग एसिड मिलाते तो वॉल्यूम ऑफ एसिड एडेड करते, तो वो आपकी एक्सिस चेंज हो जाती। अब देखना जरा क्या होगा। अगर मेरे पास कुछ नहीं था, जीरो एमएल था, कितना? जीरो एमएल था, वॉल्यूम ऑफ अल्कली मतलब NaOH, जीरो एमएल था, तो पीएच कितनी आई थी? जीरो एमएल पे बेटा तुम्हारी पीएच आई थी 3। देखो जीरो एमएल वाले केस में पीएच आई थी 3, तो मैं वहां पर एक पॉइंट बना देता हूं, ठीक है। तो पीएच जीरो एमएल में पीएच कितनी आई थी? 3, तो 3 में इसको ले लेता हूं यहां पे, ये 3 है, तो जीरो एमएल पे पीएच 3 आई थी। आगे बढ़ो, आगे बढ़े आप 10 एमएल पे, 10 एमएल पे पीएच कितनी आई थी? देखो 10 ml पे पीएच आई थी 4.4, किस पर? 10 ml पे 4.4। ओके, तो बस ऐसे ही बनाना है आपको कर्व। 10 ml पे 4.4 आई थी पीएच, है ना। तो ये तीन है, यहां चार ले लेता हूं, इधर ये चार ले लेता हूं, 4.4 थोड़ा सा ऊपर, ठीक है, यहां पर इधर ले लेता हूं, ये 4.4 है। तो इसके अकॉर्डिंग आप चले यहां पे, तो ये तीन, ये 4.4। उसके बाद जैसे ही आप 20 ml पे पहुंचे, ये 10 था, ये 20 ml, जैसे ही आप 20 ml पे आए, ध्यान से देखना, जैसे ही आप 20 ml पे आए तो पीएच 4.82, कितना? 4.82, ध्यान से देखते जाना, 4.82। तो ये जो था वो 4.18 था, 4.82 थोड़ा सा आगे, तो 20 ml है तो हल्का सा आगे इधर, ठीक है, तो ऐसी जाएगी पीएच, देखना। आगे देखो जरा, अगला 30 ml पे कितना? 30 पर 5.18 और 40 पर 5.6, 5.18, 5.6, 5.18, 5.6, 5.18, 5.6, है ना। 30 यहां ले लिया मैंने 30 ml और ये ले लिया 40 ml, क्या 5.18, 5.6, ठीक है। तो 30 ml मैंने यहां ले लिया ऐसा, और 40 ऐसा ले लिया, ठीक। तो ऐसी जाएगी। अब देखना जरा, 30 40 हो गए, 50 60 देखो, 8.85 और 12, 8.85 और 12, ठीक है, 8.85 और 12, 50 पर 8.85, तो ये 5 था तो 8.85 लगभग यहां आएगा, इधर का ही मान लेता हूं मैं, ठीक। ये 50 हो गया और ये 60 ml हो गया, 60 ml पे 12 यहां मान लिया, ठीक है। तो अब आपकी पीएच किस तरीके से जाएगी ध्यान से देखना। जो नेचर होगा आपका वो ऐसा होगा, इस तरीके से जा रहे होगे, ऐसा, इस तरीके से ऐसा कर्व होगा, ठीक। तो मैं उसको थोड़ा और अच्छे से बना देता हूं, मैं तो आप, आपको समझा रहा था, पूरी कहानी ऐसी होगी कुछ ऐसी, देखो इस तरीके से होगा ये कर्व, ऐसा इस तरीके से होगा, है ना। थोड़ा सा और आगे बनाओ क्योंकि 50 पर हो रहा था ना, थोड़ा सा और ले जाओ इसको ऐसे, 50 पे ऐसे, 50 के आसपास चेंज हो रही थी ना कर्व, समझ गए कहानी। तो इस तरीके से पहले क्या पीएच बढ़ेगी, फिर धीमे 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 बढ़ेगी, फिर और आगे जाओगे और पर्टिकुलर पॉइंट 50 के आसपास जब पहुंचोगे तो पीएच एकदम से बढ़ रही थी ना, मतलब मैं बोल सकता हूं यहां पर इस जगह जहां से पीएच चेंज हो रही है, मतलब यहां पर पीएच एकदम से चेंज हो रही थी, तो इस इधर मैं बोल सकता हूं इक्विवेलेंस पॉइंट कुछ 50 के आसपास, इक्विवेलेंस पॉइंट होगा, ठीक है, न्यूट्रलाइजेशन जब हो रहा होगा। तो ये किसका है, वीक एसिड। ये रफ ऐसे स्केच बनाए लेकिन नेचर ऐसा ही होगा। वीक एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस का है ये, और स्ट्रॉन्ग बेस इसमें मिला रहे हो, strong base is added to weak acid, ऐसा लिख लो, strong base is added to weak acid, ठीक है। अब आप देखना जरा, यही सेम सिनेरियो सब जगह होगा। जैसे अब ये वाला ग्राफ समझ लो क्या है। अगर मैं आपसे बात करूँ, मैंने अभी आपको कौन सा पढ़ाया, देखो अभी जो मैंने कर्व बनाया वो ये वाला बताया, ये वाला जो कर्व था, ये जो मैंने कर्व बनाया ना वो कौन सा है, वो ये वाला है, ये, ये वाला कर्व है, ठीक। अगर मान लो स्ट्रॉन्ग एसिड होता तो हमें इतना तो पता है कि स्टार्टिंग में अगर कुछ अल्कली नहीं मिलाई है तो स्ट्रॉन्ग एसिड की पीएच कम होती, किससे, वीक एसिड से, क्योंकि वीक एसिड की पीएच ज्यादा होगी, स्ट्रॉन्ग की पीएच कम होगी। तो स्ट्रॉन्ग का ग्राफ नीचे से चालू हो रहा है, नेचर वैसा ही है लेकिन ग्राफ नीचे से चालू हो रहा है ऐसा। यहां क्या है, अगर तुम उल्टा सोचते हो, मान लो तुमने कंटेनर में बेस ले लिया और ऊपर से तुम एसिड मिला रहे हो, तो यहां वॉल्यूम ऑफ एचसीएल एडिट करना पड़ेगा आपको। तो ये दोनों ग्राफ का मिरर इमेज ले लो, और कैसा मिरर इमेज ले लो, यहां मिरर लगा दो तो पलट जाएगा पूरा ग्राफ। क्यों? क्योंकि कंटेनर में तुम्हारा बेस है ना, अब तुम एसिड मिला रहे हो तो कंटेनर में बेस है, तो अगर स्ट्रांग बेस है तो उसकी पीएच ज्यादा होगी और वीक वाले की पीएच कम होगी। और पीएच क्या होती जाएगी, डिक्रीज। क्यों? तुम एसिड मिलाते जा रहे हो। पीएच क्या होती जाएगी, डिक्रीज, तुम एसिड मिलाते जा रहे हो। बस ये दोनों ऊपर नीचे क्यों है, क्योंकि ये स्ट्रांग है और ये वीक है। यहां पर ये वीक है, ये स्ट्रांग है। स्ट्रांग एसिड की पीएच कम होती है, वीक एसिड की पीएच ज्यादा होती है। स्ट्रांग बेस की पीएच ज्यादा होती है, वीक बेस की पीएच कम होती है। समझ गए कहानी? तो ये जो ग्राफ है ना, ये सारे के सारे उन्होंने बना रखे हैं एक में ही। समझ गए कहानी पूरी? फिर से एक बार सुन लो। देखो वीक एसिड, मैंने आपको जो पूरा एग्जाम्पल समझाया इस क्लास में, वीक एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस का समझाया। कौन सा वाला? ये वाला बताया था मैंने, ये बताया था, ठीक है। लेकिन आपको अगर स्ट्रॉन्ग एसिड दे देते नीचे कंटेनर में तो पीएच क्या होती, कम से शुरू होती और फिर बढ़ती जाती, कम से शुरू होती। क्यों? ये स्ट्रॉन्ग एसिड है, इसकी पीएच क्या होगी, कम, और ये वीक एसिड है, इसकी पीएच क्या होगी, ज्यादा। स्टार्टिंग ही इसके ऊपर से होगी, तो इसकी स्टार्टिंग यहां से हो रही है और इसकी स्टार्टिंग यहां से हो रही है। जबकि स्ट्रॉन्ग बेस और वीक बेस ले लोगे तो आपने अगर स्ट्रॉन्ग बेस लिया तो ये नेचर आएगा ग्राफ का ऐसा, ठीक, और इसकी पीएच क्या है, ज्यादा। पीएच ज्यादा क्यों है? क्योंकि ये स्ट्रॉन्ग बेस है, और ये क्या है, वीक बेस है, तो पीएच क्या होगी इसकी, कम होगी, तो ये कम से स्टार्ट हो रहा है। देखो ऐसा जा रहा है ये कर्व।
ये कर्व ऐसा जा रहा है, देखो इस तरीके से, समझ रहे हो कहानी क्या हो रही है? तो आपको कर्व का नेचर याद रखना है, एग्जाम में क्वेश्चन आएगा, आप कर्व देखो और आंसर लगाओ, सीधा ऐसा वाला, है ना। बाकी मैंने पूरा डिटेल में आपको समझा दिया है, समझ गया कहानी? चलो तो फिर ये कहानी है, जाते जाते हम आपको बोलना चाहते हैं थैंक यू सो मच, आप यहां तक आए, है ना। और, और क्या, Ionic Equilibrium का पूरा अपना खत्म, सारे टॉपिक मैंने कवर करा दिए, जेईई मेन जेईई एडवांस लेवल के सारे, ठीक है। ये वाला जो टॉपिक है इसमें से पीएच कर्व और इंडिकेटर, बस पीएच कर्व देख लेना जो लास्ट में है कैसे दिखते हैं और इंडिकेटर के क्वेश्चन कैसे सॉल्व करते हैं, बस अगर आपने इतना कर लिया तो जेईई मेन और नीट वाले बस इतना कर लें, उतना काफी है, ठीक है। तो अब मिलेंगे अपन नेक्स्ट लेक्चर में, उसमें 21 मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन वाली जो अपनी सीरीज चलती है चैप्टर के लास्ट में, वो एक लेक्चर बचा है, तो अपना आयनिक खत्म हो जाएगा। ओके, चलो मिलते हैं, तब तक के लिए ओके बाय।